नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं MBA Rahul YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम branch loan app से किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, पूरा का पूरा प्रोसेस जानने वाले हैं। लेकिन बस इसका एप्लीकेशन का प्रोसेस ही नहीं, बल्कि इसके साथ साथ मैं आपको इस loan app का पूरा का पूरा यानी डिटेल्ड रिव्यू देने वाला हूं। यानी कि इसके जो भी पॉजिटिव पॉइंट्स हैं और नेगेटिव पॉइंट्स हैं उनके बारे में भी मैं आपको यहां पे बताने वाला हूं, ताकि आप at the end of the video ये डिसाइड कर पाएं कि यहां से आपको लोन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। देखिए, branch loan app की अगर यहां पे हम बात करें तो इसकी कुछ अंदर की ऐसी बातें हैं जो शायद आपको नहीं पता, क्योंकि मैंने भी पर्सनली रिसर्च किया, देखा कि YouTube पे वो इंफॉर्मेशन नहीं दी है, या यूं बोल सकते हैं कि इतनी डिटेल में लोगों ने नहीं बताया है कि वो डिटेल लोगों को डिसाइड करने में हेल्प कर सके कि ये ऐप उनके लिए सही है या नहीं है। तो चलिए हम पूरी की पूरी डिटेल यहां पे आपको देने वाले हैं। अंदर की जो बात है वो आपके लिए यहां पे हम निकाल के लेके आए हैं। और अगर आपको सच में इस loan app से लोन लेना है तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है, ये वीडियो आप स्टेप बाय स्टेप पूरा जरूर देखिएगा। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी जरूर हो सकती है, लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूं कि इस वीडियो से जो आपको वैल्यू मिलने वाली है शायद इस टॉपिक से रिलेटेड यूट्यूब पे अवेलेबल किसी दूसरी वीडियो से आपको ना मिले। इसलिए प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि अपने कीमती समय से 5-10 मिनट निकालकर आराम से बैठ जाइए और पूरी वीडियो स्टेप बाय स्टेप जरूर देखिए, जिससे आपको यहां से लोन लेने के कंप्लीट प्रोसेस के बारे में पता चल सके। देखिए, चाहे आप यहां सैलरी पर्सन हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, स्टूडेंट हो या हाउस वाइफ हो, पूरी डिटेल में मैं आपको बताने वाला हूं एप्लीकेशन का प्रोसेस। अब देखिए, साथ साथ मैं आपको यह भी बताऊंगा कि आखिर जो लोन मुझे यहां पे अप्रूव हो रहा है कितने सिविल स्कोर पे अप्रूव हो रहा है भाई, ताकि आखिर आपको भी पता चल सके कि जिस लोन की आपको जरूरत है, जितना पैसा आपको चाहिए अभी, वो ये loan app पूरा कर सकता है या नहीं कर सकता है, यहां से आपको उतना लोन मिल सकता है या नहीं मिल सकता है। क्योंकि हो सकता है कि आप कोई वीडियो देख के फटाफट वहां पे अप्लाई कर दें, आपको लोन भी ना मिले या बहुत कम मिले, जिससे आपकी जरूरत पूरी नहीं हो सकती है। यहाँ पे साथ ही साथ आपका सिविल स्कोर भी खराब होगा, क्योंकि भाई आप लोन लें या ना लें, सिविल पे आपकी इंक्वायरी तो जाएगी ही जाएगी, और इस तरीके से आपका सिविल भी खराब होगा और आपका टाइम भी खराब होगा। इसलिए प्लीज पूरी इंफॉर्मेशन आप जरूर देख के फिर यहां से लोन के लिए अप्लाई करें। तो चलिए branch loan एप्लीकेशन का पूरा का पूरा प्रोसेस आपको बताते हैं, साथ ही साथ इसकी सारी की सारी डिटेल्स, इसका जो भी माइनस प्लस है, सारी की सारी जानकारी आपको देते हैं। देखिए, हम यहां से प्ले स्टोर पे जब गए, जाके हमने यहां पे डाउनलोड करने की कोशिश की तो भाई सबसे पहले हमें दिखा इसका रेटिंग जो कि 4.5 का है। भाई इसकी रेटिंग अच्छी मानी जाएगी। यहां इस loan app को जो डाउनलोड किया गया है वो 10 मिलियन से भी ज्यादा डाउनलोड किया गया है, यहां तक तो ठीक है। हमने फटाफट लोन एप्लीकेशन को यहां पे डाउनलोड करना है। डाउनलोड पे हमने जैसे ही यहां पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद से यहां पे एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाता है। इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद से सामने यहां पे एक मैसेज दिखाई देता है, यहाँ हमें ये दिखाई देता है कि ये loan app RBI licensed NBFC है, यानी कि ये loan app RBI के गाइडलाइंस को फॉलो कर रहा है। तो भाई यहां तक तो ठीक है। अब हमें नीचे एक यहाँ पे ऑप्शन चूज करना है लैंग्वेज का, या तो इंग्लिश या हिंदी के थ्रू हमें पूरा का पूरा एप्लीकेशन यहाँ पे कंप्लीट करना है। हमने यहाँ पे इंग्लिश को चूज किया और आगे कंटिन्यू किया। अब सामने यहाँ पे हमें अपना मोबाइल नंबर डालना है, नीचे वेरीफाई के बटन पे क्लिक करना है। हमारे पास एक OTP आएगा, हमें वहां पे OTP डालते ही नेक्स्ट स्टेप में फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। अब आगे यहाँ पे हमारा देखिए मोबाइल नंबर वेरीफाई हो चुका है, हमें अपना ईमेल आईडी वेरीफाई करना है। इसके लिए हमें यहाँ पे वेरीफाई ईमेल एड्रेस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे दो ऑप्शन और आपको दिखाई देंगे, वो कौन से हैं? यहाँ पे सबसे पहले दिखाई दे रहा है कि भाई जो हमारा ऑलरेडी यहाँ पे जीमेल लॉगिन है हमारे गूगल के अंदर, यानी हमारे डिवाइस में, उसके थ्रू हम आगे प्रोसीड कर सकते हैं, या मैनुअली कोई दूसरा ईमेल आईडी भी यहाँ पे डाला जा सकता है। लेकिन अगर आप दूसरा वाला चूज करते हैं ना, तो वहां आपको क्या करना पड़ेगा कि OTP के थ्रू, यानी आपके उस ईमेल पे OTP जाएगा, फिर आपको OTP यहाँ पे डालना होगा और वेरीफाई, यानी दोनों ऑप्शन में से कोई भी आप चूज कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे गूगल वाला ऑप्शन चूज किया और अपने ईमेल आईडी को यहाँ पे वेरीफाई कर दिया। अब देखिए यहाँ पे ये प्रोसेस जैसे ही कंप्लीट हुआ, सामने यहाँ पे ये जो loan app है यानी branch loan app हमसे हमारे डिवाइस की कुछ परमिशन मांग रहा है। तो इस डिवाइस की परमिशन देने के लिए जैसे देख सकते हैं आप, इसमें कॉन्टैक्ट है, SMS है, अदर कुछ परमिशंस हैं। यहाँ देने के लिए हमें फटाफट इन परमिशंस को देना है, अलाउ कर देना है। अब यहाँ करते ही हम branch loan app के होम स्क्रीन पे आ चुके हैं। यहाँ आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, एक तो आपका इन्वेस्टमेंट का और दूसरा यहाँ पे लोन का। तो हमें यहाँ पे लोन से रिलेटेड बातें करनी है। तो देखिए अगर आपको मैं इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड इसकी बात बताऊं तो यहां पैसा इन्वेस्ट करके 12% तक का रिटर्न भी उस पर पा सकते हैं। हालांकि मैं आपको लोन से रिलेटेड बात बताने वाला हूं, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ऊपर नीचे दो जगह लोन का सेक्शन दिखाई दे रहा है, कहीं भी आपको क्लिक करना है। तो हमने यहाँ पे नीचे लोन वाले सेक्शन पे क्लिक किया। अब यहाँ पे सामने दिखाई दे रहा है कि मिनिमम 500 से लेके मैक्सिमम 65,000 तक का लोन आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे स्टार्ट लोन एप्लीकेशन का जो बटन है उस पर हमें क्लिक करना है। अब सामने यहाँ पे हमारी केवाईसी सबसे पहले हमें यहाँ पे वेरीफाई करनी है, यानी अपनी आईडी को यहाँ पे वेरीफाई करना है। अब देखिए यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, कुछ मैसेज दिखाई दे रहे हैं जिसमें कि बोला जा रहा है कि हमारा यहाँ पे पैन कार्ड, हमारा जो सेल्फी है वो और हमारा इनकम डिटेल्स हमें यहाँ पे देना पड़ेगा। तो चलिए ठीक है, हमने यहाँ कंटिन्यू के बटन पे क्लिक किया तो सामने दिखाई दे रहा है कि सबसे पहले हमें अपना आधार यहाँ पे वेरीफाई करना होगा OTP के थ्रू, या दूसरा ऑप्शन भी नीचे दिखाई दे रहा है कि हम अपने आईडी कार्ड को यहाँ पे अपलोड भी कर सकते हैं। तो देखिए अगर आप चाहें तो यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन आप चूज करके आगे प्रोसीड करके यहाँ डिजी लॉकर के थ्रू आधार बेस्ड अपनी केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। That's all.
और चाहें अगर आपके पास सपोज that यहाँ पे आधार कार्ड नहीं है तो जैसे आप नीचे अपलोड वाले ऑप्शन पे चूज करते हैं वहां सामने आपको अपने आइडेंटिटी टाइप चूज करनी होती है। दो ऑप्शन आपको दिखाई देता है, या तो आधार या तो आपका वोटर आईडी। हालांकि मेरे पास यहाँ पे आधार है इसलिए मैंने आधार वाले ऑप्शन को चूज किया, मैंने ओटीपी वाले ऑप्शन को चूज नहीं किया। अगर आप चाहें तो आप वहां पे ओटीपी के थ्रू भी अपनी केवाईसी को वेरीफाई कर सकते हैं। देखिए हमने जैसे ही यहाँ पे चूज किया, चूज करने के बाद से हमने यहाँ पे कंटिन्यू किया और सामने तीन स्टेप में जो हमारा केवाईसी है वो यहाँ पे वेरीफाई हो रहा है। सबसे पहले हमारे अपने आधार का फ्रंट इमेज यहाँ पे अपलोड करना है, then हमें बैक इमेज अपलोड करना है, then हमारी लाइव एक सेल्फी यहाँ पे अपलोड करनी है। सेल्फी जैसे अपलोड होती है हमें सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना है। अब सामने आपको अपनी पूरी की पूरी केवाईसी डिटेल्स यहाँ पे दिखाई देगी, यानी आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स दिखाई देगी। ये सारी की सारी डिटेल्स आपके आधार कार्ड से यहाँ पे फेच कर लिया गया है। आप पूरी की पूरी डिटेल चेक करते हैं। हाँ, एक डिटेल आपको यहाँ पे अभी और डालनी है जो कि आपका पैन कार्ड नंबर है यहाँ पे, जिसकी बेसिस पे आपकी जो एलिजिबिलिटी है वो चेक की जाएगी। और इसके अलावा नीचे कुछ और डिटेल्स हो सकते हैं जो आपका पहले यहाँ पे न लिया गया हो, वो भी डिटेल आपको डालनी है। एंड डिटेल डालने के बाद से आपको टर्म्स एंड कंडीशंस को यहाँ पे एक्सेप्ट करना है एंड then आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब सामने आपको यहां अपनी इनकम डिटेल डालनी है। इनकम डिटेल्स में ऐसा नहीं है कि आपको बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना है या इनकम को वेरीफाई करना है, जी नहीं, ऐसा नहीं है। जस्ट आपको अपना इनकम टाइप सेलेक्ट करना है, आपको क्लिक करना है वहां पे एंड आप सैलरीड हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, अनएम्प्लॉयड हैं या आप यहाँ पे अदर हैं, आप चूज कर लेते हैं। चूज करने के बाद से जैसे मैंने यहाँ पे सैलरीड यहाँ पे सेलेक्ट किया तो मेरा इनकम पूछ रहा है कितना है, तो जो भी आपका इनकम रेंज है आप वहां से सेलेक्ट कर लेते हैं। मैंने सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद से कंटिन्यू किया। कंटिन्यू करने के बाद से आप देखेंगे आपको यहाँ पे बैंक डिटेल्स आपको डालनी है। आप क्लिक करते हैं वहां पे और जो भी आपका बैंक है बैंक सेलेक्ट कर लेते हैं। Then अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं एंड आफ्टर that आपको यहाँ पे सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना है। अब सामने यहाँ पे मुझे मेरा लोन ऑफर दिखाई दे रहा है जो कि मुझे अप्रूव हुआ है। मैं आपको यहाँ पे आगे सिविल स्कोर भी बताने वाला हूँ कि कितने सिविल स्कोर पे मुझे ये लोन अप्रूव हुआ है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे 2500 का मैक्सिमम लोन मुझे मिल रहा है। साथ ही साथ ये लोन या तो मैं चाहूं तो यहाँ पे 1500 का या 1000 का या 500 का, यानी 500 से लेके फाइनली यहाँ पे 2500 रुपए तक का लोन मैं अप्लाई कर सकता हूं। तो देखिए मैं यहाँ पे चूज करता हूं 2500 वाला, आपको चूंकि मुझे बताना है इसलिए मैक्सिमम लोन का अमाउंट मैं यहाँ पे चूज कर रहा हूं। नीचे कंटिन्यू का जो बटन दिखाई दे रहा है उसको मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया। आफ्टर that देखिए आप इसे चाहें तो एडजस्ट भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको सेलेक्ट लोन टर्म्स पे क्लिक करना है और यहां आपको चूज करना है कितने दिन के लिए आपको ये लोन चाहिए। दो यहां पे दिखाई दे रहा है दो टर्म, एक तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 31 डेज का और दूसरा आपका 62 डेज का दिखाई दे रहा है। तो चलिए आगे मैं चूंकि मैक्सिमम टर्म यहाँ पे चूज करके आपको दिखाऊंगा, तो मैंने यहाँ पे 62 डेज का जैसे यहाँ पे चूज किया। अब आपको यहाँ पे ध्यान देना है, जी हाँ, ये स्टेप आपको बहुत ध्यान से समझना है क्योंकि यही वो कैलकुलेशन है जिससे आप डिसाइड कर पाएंगे कि आपको यहां से लोन लेना है या नहीं लेना है। देखिए यहां पे 2500 का लोन जो मुझे मिल रहा है उसके लिए मुझे प्रोसेसिंग फी पे करनी पड़ रही है 249 रुपीज और उस पर जीएसटी लग रहा है 45 रुपीज का, जो कि दोनों अगर मिला दे तो ये हो जाता है आपका 294 रुपीज। तो देखिए यहाँ पे ये दोनों जो अमाउंट है यानी दोनों जो चार्जेस हैं वो मेरे लोन के अमाउंट से कम कर दिया जा रहा है, डिडक्ट कर लिया जा रहा है। उसके बाद से मेरे अकाउंट में यहाँ पे 2206 रुपये ट्रांसफर किए जाएंगे और टोटल यहाँ पे जो इसका इंटरेस्ट लगने वाला है वो आपका 152 रुपीज का लगेगा। जी हाँ, और टोटल जो मुझे पे करना है वो आपका 2652 रुपया यहाँ पे मुझे पे करना है। जी हाँ, और दो ईएमआई जो मुझे भरनी है वो आपका यहाँ पे 1326 और दूसरा भी सेम उतना का ही है। तो ये आपके यहाँ पे मुझे पे करने हैं। अब चलिए, अब मैं आपको यहाँ पे बताऊं तो यहाँ देखिए, यहाँ ये जो लोन मुझे मिल रहा है तो दोनों चार्जेस मैं आपको बता दूं तो 2 महीने का लोन यहाँ पे मिल रहा है और मैं यहाँ पे इनको अगर कैलकुलेट करूं तो यहाँ पे 2500 का 295 रुपीज जो चार्जेस मुझे पहले यहाँ पे देने पड़ रहे हैं, जी हाँ, जीएसटी और साथ ही साथ प्रोसेसिंग फी के रूप में, वो आपका 11.76% यानी लगभग 12% हो जा रहा है मेरे अकाउंट से। मेरे जो लोन का अमाउंट है पहले ही वहां से डिडक्ट कर लिए जा रहे हैं। इसके अलावा जो यहां पे मुझे इंटरेस्ट पे करना पड़ रहा है, जी हां, जो कि 152 रुपीज का है, वो लगभग 6% हो रहा है, यानी कि महीने में लगभग 3% का इंटरेस्ट भी यहां पे मुझे पे करना पड़ रहा है। तो यहां पे अगर ओवरऑल मैं अगर देखूं तो देखिए 12% के आसपास आपसे चार्जेस लिए जा रहे हैं, प्लस 6% के आसपास यहां आपसे लिया जा रहा है इंटरेस्ट रेट, जी हां, 2 महीने के लिए। तो यहां पे टोटल दोनों को अगर मिला दें तो 18% हो जा रहा है 2 महीने के लिए, क्योंकि यहां पे एक महीने के हिसाब से अगर मैं कैलकुलेट करूं तो 9% आपका हो रहा है। वही 12 मंथ के हिसाब से अगर देखें तो यहां पे 108% का चार्जेस और इंटरेस्ट रेट आपको एनुअली यहां पे देना पड़ रहा है। तो आप देख सकते हैं अगर आपको ये लोन लेना है, देखिए अगर आपको लेना है आप खुद डिसाइड कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करना है, आपको अपना बैंकिंग डिटेल यहाँ पे कंफर्म करना है, सामने दिखाई देगा, और आपको अप्लाई के बटन पे यहाँ पे क्लिक करना है। अब सामने यहाँ पे आपको जो भी लोन एग्रीमेंट है, लोन एग्रीमेंट वो आपको दिखाई देगा, आपको रीड कर लेना है। Then आपको यहाँ पे कंफर्म करना है एंड एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू के बटन पे आपको क्लिक करना है। लोन का जो पैसा है मैं आपको बता दूं इंस्टेंटली विद इन मिनट, मिनट भी नहीं लगेगा, आपके अकाउंट में आ जाएगा। लेकिन देखिए यहां सोचना आपको है कि अब आपको, मैंने पूरा पूरा कैलकुलेशन आपको दे दिया, यहां से आपको लोन के लिए अप्लाई करना है या नहीं करना है।
तो ये 2500 रुपये का लोन मुझे 754 के सिविल स्कोर पे मिला हुआ है।
जल्द मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाबा एंड टेक केयर।